Hello everyone, welcome to my channel Delhi Tarot. और ये है आपकी yearly reading for the number series 5, 14 और 23rd। सो जो लोग किसी भी मंथ की 5, 14 या 23 तारीख का जिनका बर्थ है, ध्यान रखें डेट ऑफ बर्थ, जिस दिन आपका बर्थ हुआ है, जैसे कि 5 मार्च, 14 अप्रैल, 23 फरवरी, not the complete life path number, वो आप ना लें, बस डेट ऑफ बर्थ लें 5, 14 और 23 किसी भी महीने की, जनवरी से लेके दिसंबर तक। सो ये न्यूमरोलॉजी रीडिंग उसकी है। और पहले मैं आपको ओवरऑल जो आपके मैसेजेस हैं वो बताऊंगी और वीडियो के एंड में मैं आपको बताऊंगी कि आपके इस साल के लकी नंबर्स कौन से हैं। सो वीडियो के साथ एंड तक जुड़े रहें। ये एक जनरल रीडिंग है उन सभी लोगों के लिए जिनके जन्म या जिनका डेट ऑफ बर्थ या जिनका बर्थ डे इन 3 तारीख को आता है, 5, 14 और 23rd किसी भी मंथ के। और अगर आपको पसंद है जो मैं करती हूँ और जो मैं वीडियोस पोस्ट करती हूँ तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें और नोटिफिकेशन ज़रूर ऑन करें ताकि जब भी मैं कोई नया वीडियो करूँ आपको इमीडिएटली पता चल जाए कि मैंने एक नया वीडियो डाला है। और वीडियो के एंड में जब मैं ऑलरेडी पूरी रीडिंग कर लूँगी आपकी मनी रीडिंग और ओवरऑल रीडिंग इस पर्टिकुलर ईयर की और सारे मैसेजेस, तो वीडियो के एंड में मैं आपको इस साल के लकी नंबर्स भी बताऊंगी। ये लकी नंबर्स वो हैं जो आप किसी भी, कोई आपको इम्पोर्टेंट डिसीजन लेना हो, कोई आपको इम्पोर्टेंट कोई काम करना हो तो आप इन डेज को प्रेफर कर सकते हैं। अब ये ज़रूरी नहीं है कि आप उसी दिन करें, ये एक सजेशन है कि अगर आप करेंगे तो अच्छा रहेगा, क्योंकि बनाए हुए दिन तो सारे ही भगवान के हैं, लेकिन अगर आप चाहें तो इन नंबर्स को आप बिल्कुल फॉलो कर सकते हैं। तो चलिए अब हम आपकी रीडिंग की तरफ चलते हैं। देखिए, इस साल बहुत हद तक पॉसिबिलिटी है कि आपको आपके एनवायरनमेंट में ज़्यादातर लोग इस साल वो मिलेंगे जो आपके वेल विशर नहीं होंगे। जैसे एनिमिज्म, जेलसी, आपको दिखेगा कि वो शायद आप शेयर कर रहे हैं, अपने मन की बात कर रहे हैं तो कंफर्टेबल आपको लग रहा है, लेकिन आपके ऑरा के अराउंड जो आपको लग रहा है कि ये मेरे वेल विशर हैं, ये ज़रूरी नहीं है कि वो आपके वेल विशर हों। तो इस साल जो आपकी एनर्जीज हैं, क्योंकि एनर्जी कार्ड बहुत ही इंपॉर्टेंट होते हैं, इसलिए मैं जब भी कोई रीडिंग करती हूँ सबसे पहले एनर्जी ओरेकल इसलिए निकालती हूँ कि उस समय की एनर्जी क्या चल रही है या उस समय के लिए आपका वातावरण कैसा रहेगा। तो आप ये देखें, ये कार्ड एनवीएस का ये बताता है कि आपके अराउंड एनिमिज्म और जेलसी होने की काफी हद तक संभावनाएं हैं इस पर्टिकुलर ईयर में। लेकिन इसके साथ जो कार्ड आया था वो आया था द सन का।
क्योंकि ये सारे ही कार्ड मैंने ऑलरेडी मेडिटेट कर रखे थे, दोनों ही रीडिंग्स इंग्लिश में भी हैं और हिंदी में भी हैं। ये आपकी ईयरली रीडिंग है 2022 की, इसलिए मैं दोनों ही रीडिंग्स दोनों वीडियो कर रही हूँ, इंग्लिश और हिंदी में। तो साथ में जो आपका ये कार्ड आया था वो है द सन। जब भी सन का कार्ड आता है वो बहुत ही स्ट्रॉन्ग कार्ड होता है किसी भी रीडिंग में। तो जो आप इस साल चाहते हैं, चाहे वो अबंडेंस है, मनी है, पैसा है, प्रॉस्पेरिटी है, किसी इंपॉर्टेंट डिसीजन को लेके कोई क्लैरिटी है, आप ये देखेंगे कि जब सन आता है तो सारी चीजों में क्लैरिटी, अबंडेंस, प्रॉस्पेरिटी, ग्रोथ और फर्टिलिटी आती ही आती है। तो अगर आप इवन अगर आप फैमिली प्लानिंग के लिए सोच रहे हैं तो भी सन का कार्ड एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग और एक गुड न्यूज का कार्ड है। तो इस साल आपके ऑरा के अराउंड हालांकि एनिमिज्म जरूर है, लेकिन आपकी खुद की एनर्जी सन की तरह बहुत ही स्ट्रांग रहेगी। और ये भी पॉसिबल है कि सन का क्योंकि आप पर ब्लेसिंग है तो आप इस साल बहुत ही स्ट्रांग रहेंगे। और क्योंकि सन का कार्ड है तो सूर्य बीज मंत्र अगर आप करें, जो कि यूट्यूब पर अवेलेबल है, आप टाइप भी कर सकते हैं सूर्य का बीज मंत्र, आप अगर उसको रखें, सन की फोटो ले लें, अगर वो अपने रूम में रखें, अपने लैपटॉप पे रखें, अपनी टेबल पे रखें, आपको उससे इस साल बेनिफिट जरूर मिलेगा। और ये तीसरा कार्ड था आपके एनर्जीज का, द थिंकिंग मैन। अब चाहे मेल हो या फीमेल हो, आप इस साल बहुत ही प्लानिंग से, बहुत ही स्ट्रेटजी से और सोच समझकर किसी भी चीज में आप आगे बढ़ेंगे, चाहे वो कोई पर्सनल रिलेशनशिप हो, मैरिज हो, कोई जॉब की बात हो, कोई बिजनेस की बात हो, कोई पार्टनरशिप हो, कुछ भी हो। लेकिन द थिंकिंग कार्ड हमें ये बताता है कि आप इस साल कोई भी काम सोच समझ के करेंगे और आपके जीवन में कोई ऐसा इंसान भी आ सकता है जो कि बहुत ही समझदार होगा। So the thinking man is a very very good card when you have it in your reading. और आप ये देखें कि आप खुद भी बहुत अच्छे से सोच समझ के आगे बढ़ेंगे इस साल, और आपके ऑरा में भी कोई ना कोई जीवन में आपके मेल या फीमेल जरूर आएंगे इस साल जो बहुत ही अच्छी सोच रखते होंगे। तो ये हमारे हैं एनर्जीज। अब ये देख लेते हैं हमारे एंजल कार्ड्स क्या कहते हैं। लुक फॉर अ साइन, इसका ये मतलब है कि आप इस साल ये देखेंगे कि एंजल्स किसी ना किसी तरीके से आपसे कम्युनिकेट करना चाह रहे हैं, चाहे वो नंबर फॉर्म हो सकता है, फेदर्स हो सकते हैं, या अगर आप, आपके मन में कोई सवाल है तो आप ये देखेंगे जब कोई आपसे बात करने आ रहा हो तो वो उस सवाल का जवाब आपको उनकी बातों में मिल जाए। सो दिस ईयर आपको कोई ना कोई ऐसी चीज आपको अनुभव होती ही रहेगी जिससे आपको पता लगेगा कि आगे आप जो करना चाहते हैं या आगे आप जो सोच रहे हैं उसके आपको पहले से ही सिग्नल्स मिलने गॉड की तरफ से, डिवाइन की तरफ से मिलने शुरू हो गए हैं। और दूसरा कार्ड है आपके ट्रस्ट का। चाहे किसी भी चीज में कोई डिले हो रहा हो, कोई चैलेंज आ रहा हो, कोई परेशानी हो रही हो, देरी हो रही हो, एंजल्स का क्लियर मैसेज है आपके लिए कि आप अपना ट्रस्ट ना खोएं, यूनिवर्स पर और अपनी किस्मत पर ज़रूर ट्रस्ट करें, आपका वो काम ज़रूर बनेगा, चाहे डिले से क्यों ना बने। और कोई ऐसी चीज़ जो आपके जीवन में आपको लग रहा है अब मेरे जीवन में इसकी ज़रूरत नहीं है, चाहे वो रिलेशनशिप हो सकता है या कोई ऐसी जॉब जो आपको बहुत ही मेंटल पीस और हैप्पीनेस नहीं दे रही हो, कोई रिलेशनशिप है ऐसा, कोई ऐसी चीज़ है जो आपको बॉदर कर रही है बहुत टाइम से, अब उस चीज़ के आपके जीवन के जाने का समय आ गया है। अगर आपको लग रहा है कि उस चीज़ का, रिलेशनशिप का, या उस इंसान का, या उस जॉब का होना, या उस बिजनेस का होना, या उस डील का होना, या उस पार्टनर का होना आपके जीवन में अब कोई मायने नहीं रख रहा, आपकी टाइम एनर्जी उस पर वेस्ट हो रही है और आपको मन की संतुष्टि, हैप्पीनेस और पीस नहीं मिल रही है, तो उसका चले जाना ही आपके लिए बहुत ही अच्छा होगा और आपका भी दूर चले जाना बहुत ही अच्छा होगा। तो लेट गो आपको ज़रूर करना होगा। और अभी हम अगर आपके ये दूसरे ओरेकल कार्ड देखें, इसमें इस साल ये ज़रूर आया है कि ट्रैवलिंग से इस साल आपको काफ़ी बेनिफिट हो सकता है। ट्रैवल ज़रूरी नहीं है कि आप खाली विदेश यात्रा ही करें, घर से बाहर निकलना, किसी काम से निकलना या दूसरे किसी शहर जाना, इस साल आपके ट्रैवलिंग के चांसेस काफ़ी ब्राइट हैं। और आपके बाकी के कार्ड्स ये हमें बताते हैं कि इस साल आप जो भी ड्रीम देखें, ड्रीम्स देखना बिल्कुल बंद ना करें, चाहे उसमें आपको कितना ही डिले होगा, लेकिन आपको कहीं ना कहीं से मदद, सपोर्ट, हेल्प मिल ही जाएगी कि अगर आपका काम कहीं अड़ेगा भी तो भी हेल्प के तौर पर कहीं से आपको मदद मिलेगी और आपका वो काम ज़रूर होगा। बस आप धीरे-धीरे चलते रहें, अपनी जर्नी को रोके नहीं बिल्कुल भी। और ये आपके एनिमल स्पिरिट मैसेज है, ये एक दूसरा डेक होता है, इसमें ये है कि देयर इज ऑलवेज इनफ। आप इस साल ये कोशिश करें कि अपने मन को समझाएं कि आपके पास जो भी है वो परमात्मा की देन है और बहुत ही अच्छा दिया हुआ है। ग्रैटिट्यूड और ग्रेस का आपका कार्ड एक बार नहीं बल्कि दो बार आया है कि आपके अगर आप मन से संतुष्टि दिखाएंगे तो आप ये देखेंगे कि आपके धन और दान खूब बढ़ेंगे। इसका ये मतलब है कि आपकी अबंडेंस और प्रॉस्पेरिटी तभी बढ़ेगी जब आप मन से संतुष्ट फील होना। देखिए, एक तो होता है कि आपको मिले तब आप बहुत खुश होते हैं, एक होता है कि रिक्वायरमेंट के हिसाब से अगर आपका भरा हुआ है धन और अगर रिक्वायरमेंट के हिसाब से अभी आपका पूरा है कि आपका कोई काम रुक रहा है आप पर आपकी बात बन जाएगी, या आपके पास इतना है कि आपके जो नीड्स हैं वो आसानी से पूरे हो जाते हैं। जब आप मन, दिल, दिमाग में उस संतुष्टि को लाएंगे नेचुरल वे में, तब वो चीज़ बहुत ज़्यादा आपको फ्लरिश करने लगेगी। अब ये आप पे डिपेंड करता है कि आप कितनी जल्दी इस बात को समझ के इम्प्लीमेंट करते हैं। और तीसरा कार्ड जो है वो ये बताता है सेट हेल्दी बाउंड्रीज। इसका ये मतलब है कि किस इंसान को कितनी जगह अपने जीवन में देनी है, कितना समय देना है, कहाँ पर जाना है, कहाँ पर अगर आप जा रहे हैं वहाँ कितना समय देना है, हर चीज़ की अगर आप एक सेट बाउंड्री रखेंगे तो आपके लिए इस साल वो एक बहुत ही अच्छी बात साबित होगी। सेट हेल्दी बाउंड्रीज, ताकि आपकी वजह से भी किसी को परेशानी ना हो और किसी की वजह से आपको भी परेशानी ना हो। और ये आपके जो स्पिरिट मैसेजेस हैं उसमें ये मैसेज है कि इस साल आपको, आप कुछ भी काम करना चाहेंगे, अगर आप जॉब चेंज करना चाह रहे हैं, कोई रिश्ता करना चाह रहे हैं, कोई रिलेशनशिप स्टार्ट करना चाह रहे हैं, कोई बिजनेस स्टार्ट करना चाह रहे हैं, आप ये देखेंगे कि जब आप सोचेंगे कि अब मुझे ये करना है, उस साल, उस समय जीवन में वो एक बहुत ही बेहतरीन समय होगा। जब आपके मन में आ जाएगा कि हाँ अब ये काम मुझे करना है, अब मुझे जॉब चेंज करनी है, अब मुझे इस रिलेशनशिप में जाना है और अब मुझे इसके साथ शादी करनी है या मैरिज करनी है, परफेक्ट टाइमिंग का कार्ड ये कह रहा है कि आप आगे की तरफ देखें, लेकिन आप अपने मन के हिसाब से जो समझेंगे कि ये समय मेरे लिए ठीक है, किसी भी एक पर्टिकुलर चीज के लिए या इंसान के लिए या जगह के लिए, वो आपकी परफेक्ट टाइमिंग होगी। तो ये पूरा साल आपका मन आपको खुद ही आभास कराएगा कि ये चीज इस समय अब मुझे चाहिए और वही उस चीज के लिए बिल्कुल उपयुक्त समय होगा। और बाकी के अगर आप कार्ड देखें, इस साल अगर आपके मन किसी भी या किसी भी, अ, रिश्ते से, जगह से मन दुखी हुआ है, तो आप ये देखेंगे कि नेचर से अगर आप अपना समय पेड़ पौधे, फ्लावर्स, नेचर, गार्डन की तरफ बिताएंगे तो आपको नेचुरल हीलिंग मिलने की काफ़ी पॉसिबिलिटीज है। क्योंकि रीडिंग में ये आ रहा है कि जब आप किसी चीज़ को लेट गो करेंगे, जो चीज़ आपको ऐसा लग रहा है कि अब तो मेरे जीवन में इसकी जगह नहीं है या अब मुझे इस, ये इस चीज़ से दूर चले जाना है, चाहे वो इंसान हो, चाहे जगह, चाहे कोई सिचुएशन, आपको खुद भी हीलिंग की ज़रूरत है। मन तो दुखता ही है। अगर आप किसी चीज़ को बहुत टाइम तक साथ दें, नर्चर करें, आपने अच्छे पल बिताए हों, तो मन तो दुखता ही है जब आप दूर जाते हैं, बट आपको साथ में हीलिंग की भी ज़रूरत है। तो जितना आप नेचर में बाहर, घर के बाहर अपना समय व्यतीत करेंगे, गार्डन में, फ्लावर्स में, ट्रीज में, तो आपको प्लांट से नेचुरल हीलिंग मिलेगी। और आप कोशिश करके इसको एक रूटीन भी बना सकते हैं, दिन में दो बार आधा आधा घंटा अगर आप बाहर बैठें अच्छे, अ, टाइम में, तब आपको ये हीलिंग मिलने के बहुत अच्छे चांसेस हैं। और ये तीसरा कार्ड आपका बताता है get some exercise. It is important कि आपकी बॉडी को क्या नीड है और किस तरीके की एक्सरसाइज आपको चाहिए, उस बात पर आप ज़रूर ध्यान दें। तो चलिए, ये तो आपके मैसेजेस थे पूरे साल के लिए। और अब हम ये देखते हैं कि आपके मनी मैसेजेस क्या हैं, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इस साल आपके मनी मैसेजेस <laughs> बहुत ही अच्छे और बहुत ही स्ट्रॉन्ग आए हैं। आपकी रीडिंग में गॉडेस काली की प्रेजेंस है।
Goddess Kali हमारे जो हम मानते हैं, जितने भी गॉड गॉडेसेस मानते हैं, आप सभी को अच्छी तरह पता होगा कि गॉडेस काली प्रोटेक्शन की गॉडेस है। तो जब गॉडेस काली आती है तो इसका ये मतलब है कि आपके ऑरा में जितनी भी नेगेटिविटी है, एनिमिज्म है, जेलेसी है, एंगर है, एरोगेंस है किसी की आपके एनवायरनमेंट में, गॉडेस काली आपको उससे प्रोटेक्ट करती है। गॉडेस काली का एक बेनिफिट और है कि अगर कोई चीज़ बहुत समय से आपको परेशान कर रही है तो वो एंड की तरफ नेचुरल वे में चली जाएगी, आपको प्रोटेक्शन देती हुई। एंड के साथ साथ इंपॉर्टेंट बात यह है कि एक बहुत ही सुनहरी बिगिनिंग भी होती है। अब देखिए, ये कार्ड जो है आपका गॉडेस काली का, वो कार्ड ऑफ एनवी, जो कि जेलसी से भी मैच करता है और सन से भी मैच करता है। तो जब बिगिनिंग होगी वो उतनी ही उज्जवल होगी जैसे कि सूर्य। तो अब आपने करना है कि यूट्यूब पर आप जाएं, जब आप ये वीडियो देख रहे हैं, जब आप वीडियो देखें तो ये जब कार्ड आए, या तो आप इसकी एक फ़ोटो लेके रखें या आप यूट्यूब पर जा सकते हैं और काली का जो मंत्र होता है उसको डाउनलोड करें। उसमें कई सारे वीडियो होते हैं काली मंत्र के। आप ये देखें कि कौन सा वीडियो सुनने के बाद आपको अच्छा लग रहा है, जिससे आपको मन, दिल, दिमाग और आत्मा की शांति मिल रही है। जब आपको वो वैसा वीडियो मिल जाए काली मंत्र का, आप उसको डाउनलोड करके रख लें और उसको बार-बार डेली दिन में 2 से 3 बार सुने, तो आपको एक नेचुरल वे में हीलिंग भी मिलेगी और नेचुरल वे में प्रोटेक्शन भी मिलेगी। और क्योंकि ये मनी के लिए हम कार्ड निकाल रहे थे, तो गॉडेस काली कहती है कि आपके जितनी भी रिक्वायरमेंट है फाइनेंशियल मनी से रिलेटेड, आपकी जो भी रिक्वायरमेंट है वो इस साल ज़रूर पूरी होगी, चाहे उसमें डिले हो। अगर आपको लग रहा है मेरा पैसा कहीं फंस गया है, मुझे पैसे मिलने चाहिए, तो भी गॉडेस काली उस चीज़ को प्रोटेक्ट करके आपका काम ज़रूर बनेगा। और दूसरा कार्ड जो है वो आपका है डिवाइन पैशन का, जो कि क्लियर ये मैसेज देता है कि आप उसी प्रोफेशन की तरफ अब आगे बढ़ें जिस प्रोफेशन में आपकी करने की इच्छा हो, आपका पैशन हो, आपकी हॉबी हो। तो पैशन और प्रोफेशन को जब आप मिक्स करेंगे तो वो एक इक्वेशन बन जाती है कि passion into profession is equal to money of your choice. इसका ये मतलब है कि जब आप काम को अपने शौक के साथ मिक्स कर देते हैं, जो चीज़ आप करना चाहते हैं दिल से, तो आपको मनी मिलनी ही मिलनी है, उसमें कोई दोराहा बिल्कुल भी नहीं है। और तीसरा कार्ड है कि गो आउटसाइड। इसमें रीडिंग कहती है कि बहुत टाइम हो गया है, हम सब ने घर से ही काम किया है, तो थोड़ा अगर आप बाहर चलने की कोशिश करेंगे, घर से बाहर, टाउन से बाहर, शहर से बाहर, किसी अच्छे प्रोफाइल के लिए, जॉब में, करियर में, तो आपकी ग्रोथ बहुत अच्छी हो सकती है। अब ये आप पे डिपेंड करता है कि आप इसको पिकअप करना चाहते हैं कि नहीं करना चाहते। अब घर से बाहर जाना है, शहर से बाहर जाना है या कंट्री से बाहर जाना है, ये कंप्लीट चॉइस जो है वो आपकी होनी है।
अब जब हमने आपकी टैरो रीडिंग करी तो इसमें आपके दो कार्ड्स आए हैं कि नाइट ऑफ स्वॉर्ड्स के। तो जब ये नाइट आते हैं जिसमें आपको हॉर्सेस दिखते हैं, इसका ये मतलब है कि आपकी मूवमेंट होनी ही होनी है, चाहे वो पर्सनल रिलेशनशिप हो, चाहे वो प्रोफेशनल रिलेशनशिप हो। जब आपको लगेगा कि अब मेरा काम अड़ गया है या आगे नहीं बढ़ रहा है या चल नहीं रहा है, आप तभी देखेंगे कि उसमें मूवमेंट आनी शुरू हो जाएगी। लेकिन आपके तीन में से दो कार्ड जो हैं वो स्वॉर्ड के हैं। इसका ये मतलब है कि इस साल आपको अपनी कम्युनिकेशन पे ज़्यादा ध्यान देना है। अब कम्युनिकेशन का ये मतलब नहीं है कि अच्छी इंग्लिश बोलना या अच्छी हिंदी बोलना, नहीं। कम्युनिकेशन का ये मतलब है यहाँ पर कि आप किससे क्या बात कर रहे हैं, टोन क्या है, वर्ड्स क्या है, किस तरीके से, किस लहजे में बात कर रहे हैं, ये बहुत ज़रूरी हो जाएगा ध्यान देना। तो आप ये देखें कि टू ऑफ स्वॉर्ड्स और नाइट ऑफ स्वॉर्ड्स ये हमें बताता है कि आपने ध्यान से इस साल अपनी कम्युनिकेशन पर काफ़ी तवज्जो देनी है और सही इंसान से सही समय और सही जगह पर अगर आप बात करेंगे तो आपके लिए बहुत बेनिफिट होगा। और इसके क्लैरिफिकेशन में जब इन कार्ड्स को डिटेल में मैं देखना चाह रही थी तब मुझे मिला फोर ऑफ वॉन्ड्स। इसका ये मतलब है कि इस साल आपकी खास तवज्जो होगी कि मेरी लॉन्ग टर्म स्टेबिलिटी, या तो मेरा घर बन जाए, या मुझे ऐसी कोई अच्छी जॉब मिल जाए जो बहुत लंबे समय तक परमानेंट चले, या मेरा ऐसा कोई बिजनेस चल जाए जो कि मेरा बिजनेस चले नहीं बल्कि हमेशा के लिए जम जाए। तो इस साल आप लॉन्ग टर्म स्टेबिलिटी पे काम ज़रूर करेंगे और लॉन्ग टर्म रिलेशनशिप पे काम ज़रूर करेंगे। और इसके साथ किंग ऑफ वॉन्ड्स का हमें एक कार्ड बताता है कि आप इस साल जो भी आपकी किस्मत चमकेगी वो चमकेगी आपकी अपनी मेहनत, आपकी अपनी एनर्जी और आपके अंदर करने की आग, फायर एनर्जी, कितनी आप में करने की इच्छा है, ललाहट है, फायर एनर्जी है किस काम को कंप्लीट करने में, वो चीज़ आपको इस साल बहुत ही डिफरेंट, अच्छे और अकस्मात फल देंगे और बहुत अच्छे फल देंगे। और ये तीन मैसेजेस हमारे हैं जो कि हैं nomad, walk about and the art of life. ये कार्ड हमें बताते हैं कि आप धीरे-धीरे, तीनों ही कार्ड का एक ही मीनिंग है कि आप धीरे-धीरे इस जर्नी पर चलते रहें, चाहे डिफिकल्टी कितनी आए, पर आप ये पाएंगे कि आपको सक्सेस मिलेगी ही मिलेगी। और जहाँ तक मैं समझती हूँ कि इस साल क्योंकि आपकी एनर्जीज जो हैं वो सन की एनर्जीज हैं और सन हमें ज़रूर कोई ना कोई बेनिफिट देता है, तो आप ये पाएंगे कि कहीं पर भी अगर आपको अंधेरा दिखेगा या आपकी रुकावट आएगी तो आप ये देखेंगे कि अचानक से कोई ना कोई आपकी मदद के लिए आ जाएगा, या अचानक से नोन और अननोन दोनों ही तरीके के लोग इस साल आपकी लाइफ में आएंगे जो कि आपको हेल्प करेंगे। तो चलिए, ये थी आपकी रीडिंग पूरे साल की। अब ये देख लेते हैं कि इस साल आपके ऐसे कौन से नंबर्स हैं जो आपके लिए लकी नंबर हैं।
तो आप प्लीज़ पेन और पेपर के साथ ये नंबर्स नोट कर लें। और ये नंबर मैं दोबारा बताना चाहूँगी, कोई ज़रूरी नहीं है, ये आपकी इच्छा है कि आप इन नंबर्स को फॉलो करें। मुझे लगता है ये नंबर्स हमेशा अच्छे होते हैं और मैं इन नंबर्स पे काम काफ़ी करती हूँ, इसीलिए मैं आपको ये नंबर्स सजेस्ट कर रही हूँ। लेकिन फिर भी ये आपकी अपनी चॉइस है कि आप कितना उस नंबर पे काम करना चाह रहे हैं। तो चलिए अब मैं आपके लकी नंबर आपको दे रही हूँ, आप बिल्कुल नोट कर सकते हैं। सो आपके लकी नंबर हैं इस साल के number 1, number 2, number 3, number 7 और नंबर 9। किसी भी महीने का आपको अगर इम्पोर्टेंट काम करने हैं या कुछ इम्पोर्टेंट डिसीजन लेना है, कुछ सोचना है, आप ये नंबर्स बिल्कुल यूज़ कर सकते हैं। नंबर है 1, 2, 3, 7 एंड 9। नंबर 1, नंबर 2, नंबर 3, नंबर 7 और नंबर 9। और एक जो एंजल नंबर आपके में आया है, आप यूट्यूब पर टाइप करें एंजल नंबर 24, एंजल नंबर 24। अगर आपको लगता है गूगल पर ये टाइप करने से कि उस नंबर का जो मैसेज आ रहा है वो कहीं ना कहीं आपकी लाइफ से जुड़ा है, तभी आप उस नंबर से सजेशन भी लें और तभी आप उस नंबर में जो कही हुई बात होगी उसको आप इम्प्लीमेंट भी कर सकते हैं अपने जीवन में। बट ये आपकी चॉइस है, ये मैंडेटरी बिल्कुल भी नहीं है। ये नंबर सिर्फ आपकी सुविधा के लिए, और आप अगर इन दिन पे चीज़ों को प्रेफर करते हैं तो बहुत अच्छी चीज़ें होने के काफ़ी चांसेस हैं। सो ये थी आपकी रीडिंग उन लोगों के लिए जो कि किसी भी महीने की 5, 14 या 23 तारीख को जन्मे हैं। क्योंकि ये जनरल रीडिंग है तो इसमें से आपको अपने लिए जो ठीक लगे वही आप पिकअप करें, बाकी दूसरों के लिए छोड़ दें। और जिन भी लोगों ने मुझसे पर्सनली कनेक्ट करना है अपने प्राइवेट सेशंस के लिए, please keep at, keep that in mind कि जब भी आप मुझे कॉन्टैक्ट करेंगे पर्सनल प्राइवेट सेशन के लिए, वो एक पेड सर्विस है, तो उस हिसाब से ही आप मुझे नीचे दिए गए ईमेल आईडी पे कॉन्टैक्ट करें। Thank you so much and may you have the best of new year, that is year 2022. All the best.